आज हम बनाएंगे के लास 10 के एक्सेसाइज 18.4 के वेरी शॉर्ट एंसर को ठीक है जिसमें mcq है true false है और fill in the blank से इसे पिछले वीडियो में मैंने 18.4 के question number 1 और 2 को जो ज्यादा important था उसको मैंने बनाया है उस वीडियो का link में नीचे description में दे दूंगा आप उसे एक बार जरूर देखिएगा जो mcq है उसको देखें पहला mcq है इन triangle a b c and triangle d e f दो triangle या तिर्भू जे इन दोनों में कहा गया है अगर if ab बटा d e बराबर abc बटा f d बराबर ac बटा e f then इन में से कौन सा सही होगा या angle b बराबर angle e होगा या angle a बराबर angle d angle b बराबर angle d या angle a बराबर angle f इन में से कौन सा correct होगा तो इसको कैसे हम समझेंगे पहले तो इसका नक्षा को इसका चितर को हम अच्छे तरह समझना पड़ेगा तो देखिए इस ट्रण दो ट्रेंगल है दो तिरभुजे एक ट्रेंगल ABC एक ट्रेंगल DEF है मैंने नक्षा बनाया इसका चितर ABC और DEF अब यह दियावाता question में इससे हम देखते है कि किस से किस का match करेगा कौन किसका corresponding side होगा या संगत भुजा होगा नजीरी जी ले AB बटा DE दियावा यानि इसका AB जो है वो किस के साथ corresponding या संगत बराबर होगा AB DE के साथ होगा ठीक है तो यह AB के साथ किसका matching है DE के साथ मैच है ठीक है तो इसको समझने के लिए मुआन नमबर दे देते हैं AB के साथ DE तो इसको मुआन इसका भी यह वान दे देते है उके उस समझना है आपको BC के साथ FD का relation है यह दोनों आपस में corresponding side है या संगत भुजा है ठीक है या एक जिसा position में एक जिसा जगा में तो BC के साथ होगा FD तो अगर BC को माली जे नाम दे देते हैं 2 तो यह हो जागा FD हो जागा 2 ओके और AC के साथ EF तो यह AC तीसरा होगा और EF ठी तो अब यहां से अगर हम देखेंगे तो फिर दोनों triangle क्या होगा इनका जो side है या भूजा है इनका ratio आपस में बराबर है इनका जो अनुपात ये बराबर है तो फिर क्या होगा यह दोनों triangle आपस में similar हो जाएगा जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया भी है similar triangle में अगर तीनों side का ratio या अनुपात बराबर हो जाता है दो triangle में तो फिर वो दोनों similar हो जाता है या समरूप हो जाता है ठीक है तो यह दोनो similar तो होगा लेकिन हम क्या लिखेंगे इस तरह नहीं होगा यह दोनो अगर triangle ABC अगर होगा तो इसके साथ जो यह similar होगा तो DF नाम नही लिखना पड़ेगा ठीक है एक के साथ D का क्या relation है इसको समझ लीजिए यहां से देखिए अगर हम इसको नाम देते ABC तो हम कैसे चल रहे है पहले 1 में फिर 2 में फिर 3 में तो यह भी उसी तरह चलना पड़ेगा हमें पहले 1 फिर 2 फिर 3 तो यह वान यानि हमें किस तरह से ल 1 2 3 तो किस तरह relation होगा E D F ठीक है E D F यह होगा दोनों similar triangle ओके triangle तो से में लेकि नाम लिखने का तरीका समझना पड़ेगा A के साथ किस का साथ मैच होगा E के साथ ना D के साथ वो यहां से हमको समझ में आया ठीक है यह दोनों similar है सम रूप है अब यह जब दोनों बराबर है तो फिर जो question में देवा कि कौन सा angle किस के साथ मैच करेगा तो देखिए उसमें से option में है जो correct option होगा वो हो जागा C यहां एंगल B जो है वान और टू के बीच में है angle B और वान और टू के बीच में है एंगल D है तो यह दोनों आपस में do ओगा यह दोनों कौन बराबर होगा करेक्ट अप्षन जोगा वह होगा सी और बाकी आप देख लीजेगा पहला उप्षन में मने हैं या ब्राबर या ऑपस में बराबर यह तो बिया और राइघ तो नहीं है गलत है यह जि स्थार है और दुसरा मेंений ऑद्धी बराबर है इसके बाद दूसरा question है इन triangle DEF and triangle P की वार इन दोनों triangle या तिरभूज में angle D बराबर angle Q है और angle R बराबर angle E है यह दोनों कौन आपस में बराबर है then let us write which of the following is not right तो इन में से कौन सही नहीं है मतलब गलत है इन में से कौन गलत है इसके लिए भी हम इसका नक्षा इची तरह से समझना पड़ेगा तो इस ट्रण यह जो दो नंबर का है ना इसका मैंने नक्षा यहीं पर बना दिया है आपको दोनों सामने सामने से रख के दिखाना हो ताकि आपको इस समझ में सही से आज़ा के ठीक है एक triangle DEF है तो यह DEF हो होगा ना उसे के हिसाब से उसके corresponding संगत की क्यों होगा तो ड के साथ क्यों बराबर है और यह पर तो आपको यहां पर होगा तो यहां पर होगा तो यहां पर और थैक अप है इसलिए मैं यहां पर नाम लखेंगे समझ किए अब कौन बचा इसमें तो DEF हो गया ITS में क्यों और कौन सा बज जा रहा है, P बज जा रहा है, P तो P जरूर ये तिसरा वाला P हो जाएगा, ठीक है? ये होगी है P, तो P जो समझ में आगिया, कहां पे होगा? ठीक है? अब इसके ये दोनों जो है दो दो एंगल दोनों में बराबर है दो दो कौन बराबर है ठीक है तो दो अगर एंगल बराबर है तो तीसरा वाला भी आटोमेटिक बराबर होई जाएगा ठीक है क्योंकि दो ट्रेंगल में दो तिरिवुज में अगर दो दो एंगल बराबर हो जाता है तो तीसरा वा यहां पर भी हो जागा 60 और यह हो जागा 40 ठीक है तो 60 और 40 कितना हो गया 100 तो यह बाकी जो बचा यह कितना होना चाहिए यह होना चाहिए कितना तीनों जोड के 180 होता है तो अगर तो यहां भी 60 और 40 कितना हो और यह कितना हो गा यह जागा 80 तो यहां भी 80 को अगरा 20 और यह 2-2 एंगल तो त यह याद रखेगा एक काम आएगा तो यह दोनों ट्रैंगल का तीन तीन इंगल वराबर हो गया तो यह दोना आपस में होगी है similar यह सम्रूफ हो गया तो सम्रूफ हो गया similar हो गया तो क्या होगा इनका जो corresponding side है उसका ratio जो संगत भूजा है उनका ratio या अनुपात वो भी बराबर होगा तो अब इसमें से कौन सा यहां match करेगा देखिए अगर हम यहां पर देखें यहां पर बोला कौन सा correct नहीं है कौन सा right नहीं है तो यहां जो right नहीं है वो है B वाला यहां पर B वाला कैसे हम check करेंगे देखिए B में यहां पर बोला है Q R बटा P Q यानि Q R कौन सा रहा है Q R यह वाला ठीक है इसको नाम देदेते 1 Q R बटा P Q PQ कौन सा हो रहा है ये वाला PQ ये 2 नाम दे देते हैं ये 1 और ये 2 इन दोनों का रेशियो या बटा बराबर किसके साथ होगा अगर हम इसके QR लेंगे तो फिर इसका कौन सा होना चाहिए इसका होना चाहिए DE ये होना चाहिए इसके जैसा similar corresponding या संगत और इसका QP अगर है PQ अगर है तो फिर इसका क्या होना चाहिए FD होना चाहिए 2 लेकिन यहां पर देखे QR बटा PQ है तो यहां पर होना चाहिए यहां पर होना चाहिए यहां पर होना चाहिए DE बटा FD होना चाहिए DF होना चाहिए लेकिन यहां पर है आप देखेंगे तो वो सही है, क्योंकि जैसे के यहां पर पहला वाला में, दीाेफ अगा यह तिनों भी दीदाई तो सैम से में, ज। दूसरा वाला गलत है, और बी वाला रॉंग है, नॉट राइट, ठीक है इसमे टिक करेंगे, यही पूछा ता है। इसके बाद तीसरा question है इन triangle ABC and triangle DEF दोनों triangle A तिर्भूजे A बराबर E बराबर 40 यह दोनों angle 40 degree है और AB is to ED बराबर AC is to EF इन दोनों का ratio यह अनुपात बराबर इन दोनों का ratio यह अनुपात है और angle F जो है यह कौन F यह 65 degree है then the value of angle B तो angle B का value कितना होगा देखिए इसको नक्षा से देखते हैं देखिए स्ट्वर्ण यह जो था angle ABC sorry triangle ABC तिर्भूज ABC और triangle DEF ठीक है यह अभी मैंने नाम नहीं लिखा आप समझ के लिखना है angle A बराबर angle E equal to 40 A के साथ angle E बराबर दोनों का ratio करके तो अगर यहाँ पर यह angle A है यह 40 होगा ठीक है इसके जैसा corresponding यह संगत यह जैसा पोजिशन में यह हो जागा 40 फिर बोरा है angle F यह 65 एंगल F की दर यहाँ ना यहाँ पर यह समझेंगे बाद में यहाँ से देखिए यह दोनों ratio बराबर दियावा दोनों अनुपात इसको बटा में लिख सकते हैं AB बटा ED क्योंकि हमें पता है ratio यानुपात को हम बटा में लिख सकते हैं बराबर यह क्या होगा AC बटा EF होगा यहाँ से हमें idea मिल जाएगा कि कौन सा यहाँ पर होना चाहिए E तो ठीक है मिल गया और यहाँ से देखिए AB के साथ ED का relational है उखिए तो अगर यह AB है यह B यह बटा में ED है तो यहाँ पर यह दोनों corresponding में आएगा AB है तो यहाँ पर क्या होना चाहिए ED होना चाहिए यहाँ पर D होना चाहिए तो यह जब D होगा तो फिर यहां पर क्या होगा जो बचा हुआ F होगा यहां पर होगा समझ में आ गया और इसके बाद यहां से हमें ID और AC के साथ किसका relation होगा EF का तो इस समझ में ही आ रहा है AC अगर हो तो यह EF होगा ठीक है तो दो जो है side यह side और यह side यह दोनों का ratio बराबर हो गया यह side और यह side का ratio आपस में बराबर हो गया ठीक है और angle F बोला है 65 angle F जो है यह 65 है बाद में लिकेंगे यहां से देखें दो triangle है दो तीर बूजे उसमें दो-दो side का ratio AB बटा ED बराबर है AC बटा EF ठीक है यह दियावा है और इन दोनों side का जो corresponding side है इनका ratio आपस में बराबर अनुपाद बराबर है और उन दोनों के बीच का जो angle है 40-40 यह दोनों आपस में बराबर है तो फिर क्या यह दोनों triangle similar होगा जी हां यह दोनों triangle आपस में similar होगा समरूप होगा क्यों होगा क्योंके जो है बुक में एक theorem इस तरह बताया गिया है एक परमय है कि दो ट्रेंगले दो तिर्भूजे और उनका दो-दो side का ratio आपस में बराबर है और उनके बीच का अगर angle आपस में बराबर अगर है तो फिर यह दोनों ट्रेंगल आपस में similar होता है समरूप होता है यह जो बात मैंने बताया यह है थियूरम नंबर 47 लेकिन यह थियूरम पूरूफ में नहीं है हमारा जो सिलेबर से उसमें नहीं है पूरूफ इस नॉट इन इन दा इवेलुशन जिसमें जो बात बोला गया है वो हमारे काम का क्योंगर इस से short question हम बनाते है ठीक है इसमें वही चीज बोला गया है कि दो ट्रेंगल है दो त्रिपूजे उनमें एक एक एंगल बराबर है और जो एंगल है उनके जो सामने का यानि उससे जो लगवा side या भूजा है वह दोनों का Ratio अगर आपस में बराबर है यानि वह proportional तो फिर वह दोनों TRIANGLE आपस में Similar होता है service इस हिसाब से यह दोनों का Ratio अनुन बराबर है नुपात और एक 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 एंगल बराबर तो साथ हो गया, अगर लिखेंगों तो इसको कैसे लिखेंगा다음 екसे लिखेंगा ओगा। इसंगते हो गया जब यह दोनों सिमिलर हो गया, जा Бद यह को ऑ wird बराबर हो खाएगा। 3 खुल सो यह 55 खाँ को और बराबर हो गया। तो आपके इसलिए कि यह दोनों similar है, सम रूप है, तब हमें पूछाएं एंगल B कितना होगा, तो एंगल B यह वहला कितना होगा, बिल्कुल easily हम निकाल सकते हैं, यह तिर्भूज का दो एंगल हमें पता है, तीसरा निकाल सकते हैं, तीनों को जोड के 180 होता है, तो तीसरा कि चाहिए, 180 से 105 को माइनस कर देंगे, तो एंगल B जो होगा, वह होगा, 180 माइनस 105, तो यह हो जाएगा 75 डिग्री, ठीक है, करक्ट ओप्शन जो होगा, वह होगा C वाला, तो यहां पर हम C में टिक करेंगे, इसके बाद हो गया, चाउथा वाला है, इन ट्रेंगल ABC, एन ट्र भूज में यह दिया हुआ है, AB, QR, BC, PR, CA, PQ, यानि इनके जो तीनो साइड है, इसका तीनो साइड, AB, BC, CA, CA, और इसका जो तीनो साइड है, QR, PR, PQ, तीनो भूजा जो है, इनका जो रेशियो या अनुपात है, यह सब आपस में बराबर है, ठीक है, तो फिर यहां से हम क्य बोल सकते है, मैंने नोट में बताया भी था, दो ट्रेंगल का तीनो साइड, तीनो भूजाओ का रेशियो यानुपात जो या बटा वाला बराबर होता है, तो फिर यह दोनो ट्रेंगल क्या हो जाता है, आपस में सिमिलर हो जाता है, ठीक है, तो यह दोनो आपस में सिमिलर कर रहा है तो यहां से देखर देखें बिलकुल इजीली वेगर नक्सा या चितर बनाई भी हम यहांसे पकड़ सकते है कौन सा सही होगा देखें यहां से अगर हम मिलाएंगे ए बै है तो यहां पर क्या है क्यू आ dif philosophy क्यू का जाए हो रहा है ना बी के साथ आर का वहीं चीज़ अगर आप लाश्ट में देखेंगे तो आप समझ सकेंगे A है यहां नीचे Q है तो A के साथ Q का मेच हो रहा है और C के साथ P का ठीक है तो A के साथ Q का मेच यहां से समझ में आ रहा है यहां B के साथ किसका हो रहा है R के साथ यहां नहीं B के साथ तो क्यों नहीं होगा था न टो अगर अम नक्सा भी बनायों तो असी इसाब से बने गा तो यहां जश्ट हम उतना नहीं देखना एक तो क्यों मैच करा यह नहीं होगा ठीकिए है यानि हम देखेंगे तो टेन्गर ए बी सी सिमिलर होगा लेकिन इसका नाम में थोड़ा आगे पीछा गया ए के साथ क्यू मिल जाएगा और बी के साथ मिलेगा आर मिलेगा और सी के साथ कौन सा मैच करेगा?", दू के साथ P मैच करेगा, ठीक है? पी तो ABC triangle similar होगा समुरूप होगा किस के साथ QRP के साथ होगा तो A के साथ कौन मैच करेगा Q मैच करेगा जो मैने यहां से समझा दिया angle A, angle Q के साथ बराबर होगा ठीक है तो option A correct होगा ठीक है इसके बाद आखरी जो question AB 9 cm, BC 6 cm, CA 7.5 cm int triangle DEF the corresponding side of BC is EF DF 1 triangle यहतिरभूजे उसमें BC का corresponding side BC का संगत भूजा है उसके जैसा जगा में पोजिशन में वह है EF तीक है यानि BC के साथ EF का relation है संबंद है और EF को बोला गया 8 cm है and if triangle DEF sorry triangle DEF similar to triangle ABC और यह दोनों जो triangle यह तीरभूज आपस में similar है then the perimeter of triangle DEF will be triangle DEF का perimeter क्या होगा यानि परीदी क्या होगा तो इसको बनाने के लिए एक हम application पे जाएंग वह important application है मैं दिखाता हूँ जिस application का बात में कर रहा हूँ इस वह है page 251 में application 13 इस application में यह बोला गया है के दो similar triangle अगर है दो समरूप अगर triangle है तो उनके perimeter या परीदी का जो रेशियो होगा अनुपात होगा वह उनके corresponding side उनका जो side होगा संगत भुजा जो भी होगा corresponding side उसके ratio के साथ बराबर होता है तो जैसे कि यह दो ट्रेंगल ABC और PQR यह दो आपस में similar है तो perimeter of ABC ABC का परीदी और perimeter of PQR यह बराबर क्या हो जाएगा उनका जो corresponding side है कोई भी एक ले सकते हम उनके corresponding side के ratio के साथ बराबर होगा यह बटावने ratio होता है ठीक है और यह application बहुत important application भी है जो एक्जाम में तीन नंबर का जो एक्ष्टा थियूरम आता है यह परमय आता है उसमें भी यह कई बार आ चुका है मादनमिक हाय मदर सा एक्जाम में भी तो इसको आप याद रखेगा ठीक है इससे हम बनाने वाले है तो देखिए जो दिया वाता question के इसाब से मैंने यह नक्षा चितर बनाया है ABC ट्रेंगा ले तिरबुचे उसमें बोला AB 9 cm BC 6 cm CA 7.5 cm 7.5 cm और DEF और ABC DEF और ABC A के जगा में D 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 B के जगा में E B के जगा में E C के जगा में F यह दोना पस में C मिला रहे और इसके साथ बोला क्या है EF 8 cm EF वो BC का corresponding side BC अगर यह यह नीचे EF होगा यह 6 cm यह 8 cm यह बोल दिया था question में तो अभी मैंने क्या बता है दोनों similar है ट्रेंगल दोनों समरूफ है तो इसका perimeter बटा इसका perimeter यह जो भी बोले इसका perimeter बटा इसका perimeter इन दोनों का जो परीदी का बटा होगा ratio या अनुपात होगा वो बराबर इनके corresponding side के ratio या अनुपात के बराबर होगा तो यह जो corresponding perimeter of def इसका perimeter हमें निकालना है इसका पहले लिख लेते हैं perimeter of def triangle def इसका परीदी बटा perimeter of triangle abc इसका perimeter बराबर क्या होगा इनका corresponding side के ratio कोई साभी हम side ले सकते हैं जो कौूशन में दिया हूए इसका ले लेते हैं इसका नाम पहले तो इसका ले लेंगे जो दिया हूए था 8 cm EF बटा इसका कौन सा ले लेंगे EF अगर लेंगे तो इसका लेंगे हम BC ठीक है अर अब भेलू बटादेंगे तो आ जागा हमारा इसका perimeter बटता परिमेटर और पेरिमेटर लफ डिंधु इसथे परिमेटर दियंगें जोड़ा होता है उसी को मुलते है तो ABC का perimeter क्या होगा 9,6 और 1,5 को जोड़ दीजिए वही होगा 9,6 15,15 15,15 कितना हो जागा 15,7 22.5 22.5 होगा तो perimeter of ABC हो जागा कितना 22.5 बराबर यह हो जागा कितना EF कितना दियागा EF 8 बट ABC कितना 6 है ठीक है यहां से perimeter of DF निकालेंगे यह 6 और 8 को काट लीजिए 2 से 24,8 2,3,6 ठीक है तो cross multiply करेंगे तो perimeter of DF बराबर क्या होगा यह जो नीचे 22.5 ही इधर इंटू हो जागा इसके साथ 4 के साथ तो और perimeter of triangle DEF बराबर यह हो जाएगा 22.5 इंटू हो जागा चार बटा 3 के साथ तो देखें यह काटेंगे तो कट जाएगा यह इसको अगर point को अटाएगे तो नीचे आ जागा कितना एक point के बाद इधर एक number है तो नीचे 10 हो जाएगा अब यह काट दीजें 3 से 3 सते 21 एग गया 15 तीन पचे 15 और यह काटे 5 से 5 दूना 10 और 15 बचे 75 दो से 4 काटे 2 दूना 4 यह होगी अब 15 इंटू 2 कितना होगी अब 30 30 cm इसका perimeter होगा तो correct option होगा वह यह इंपोर्टेंट कोश्यन में से हैं तो यहाँ पर हम डी में टिक करेंगे ओके नेक्स्ट पेज में आते हैं नेक्स्ट पेज में बी में है true false है सही गलत क्या है तो पहला है if the corresponding angles of two quadilaterals are equal then they are similar कहा जरा अगर दो quadilaterals या दो चतुर भुज यानि चार साइट से गिरावा चार भुजा से गिरावा अगर दो quadilaterals का corresponding angle या उनका संगत जो कौन है अगर वो corresponding angle equal है बराबर है तो क्या वो दोनों similar होगा तो देखें quadilaterals या चतुर भुज के बारे में मैंने इस चेप्टर के शुरू में बता है quadilaterals हो या उससे ज्यादा कोई भी polygon हो जिसमें ज्यादा side होता है तीन या तीन से ज्यादा तो उसमें similar होने के लिए दो condition है दो शर्त है पहला क्या है उसका corresponding angle बराबर होगा ठीक है और साथी साथ दूसरा जो condition हो है कि उनका corresponding side proportional होगा उनका जो side सबे side या भूजा है उसका ratio भी उनका अनुपाद भी बराबर होना चाहिए तब जाकर के उनको हम similar या some रूप बोलते ठीक है सिर्फ corresponding angle या संगत कौन बराबर होने से उनको similar नहीं बोलेंगे लेकिन ये similar होता है कब सिर्फ triangle के बारे में triangle या तिर्भूज में अगर उनका सिर्फ corresponding angle बराबर हो जाए तो फिर वो similar हो जाएगा ठीक है लेकिन triangle को छोड़कर quadrilateral अगर हो 4 side वाला हो या 5 side वाला 6 side वाला हो ठीक है तो उसमें corresponding angle भी बराबर होना चाहिए और corresponding side भी proportional होना चाहिए तब जाकर वो similar होगा तो या quadrilateral का बात है तो ये similar नहीं होगा सिर्फ corresponding angle बराबर होने से ठीक है तो ये पहला वाला false होगा दूसरा में है ये नक्षा दियवा a b c या d और e दियवा है और इस नक्षा में चित्र में बोला है angle a d e ये वाला ये बराबर है angle a c b a c b ये वाला बड़ा वला triangle ये तिर्फुझ का c के साथ बराबर है तो बोल रहा है कि angle a triangle a d e उपर वाला A, D, यह छोटा ओलट रियंगल तिरभूज और रियंगल A, C, B, A, C, A, C, B, यह बड़ा ओलट रियंगल, ठीक है, यह दोनो तिरभूज के आपस में similar होगा, यह सही है रहा गलत, तो देखिए, दोनो तिरभूज यह दो तिरभूज similar होने के लिए क्या जरूरी है, कि उनका तिनो एंगल बराबर होना चाहिए, तिनो कोन बराबर होना चाहिए, जो corresponding है, तो यह गर हम देखेंगे, छोटा ओलट रियंगल में, एक एंगल इसका और एक एंगल इसका, एक एक कोन बराबर तो हई है, और दूसरा कोन कोन सा बराबर होगा, देखिए, इस ट्रियंगल को अगर हम पकड़ेंगे तो इसमें एंगल A है यहां एंगल A है और यहीं वाला एंगल है बड़ा वला ट्रेंगल में भी है इस बड़े वाले को तिरबुज में भी एंगल A अगर इसमें भी लिखेंगे तो यहां भी A है A C B इसमें भी A है और छोटा वला को गर हम और दूसरा वाला कौन क्या बराबर हो इसका D और इसका C दो-दो बराबर हो गया तो तीसरा वाला क्या हो जाएगा एंगल जो बचा वो आटोमेटिक बराबर हो गया तो तीसरा वाला क्या हो जाएगा एंगल जो बचा वो आटोमेटिक बराबर हो गया तो यह दोनों सिमिलर होगा ठीक है यह true होगा और तीसरा बोला है in triangle PQR PQR तरिपुज में D is a point on the side QR so that PD perpendicular upon QR PQR triangle में QR side पर एक point D इस तरह से है PD जो है वो QR के उपर में perpendicular है अमूद या लंब है so a triangle PQD similar to triangle RPD क्या यह दोनों आपस में similar होगा इसको नक्षा से समझते हैं देखें तीसरा जो question है इस तरह का नक्षा होगा PQR एक triangle तरिपुजे उसमें बोला है PD जो है वो QR के उपर में perpendicular यहाँ 90 बनाएगा इधर भी 90 बनाएगा ठीक है और उसके बाद हमसे question में यह पूछा है कि PQD यह left side वाला triangle PQD यह वाला चोटा सा और RPD यह दोनों के आपस में similar होगा यह चोटा वाला और यह चोटा वाला तो अगर अब थियूरम नंबर 48 में जाएंगे 48 नंबर पर में तो उसमें आप देखें हो कि इस तरह से होने से यह दोनों आपस में similar होता है लेकिन वहाँ पर एक condition एक शरत है यह जो बड़ा वाला triangle है P, Q, R यह triangle एक right angle triangle होता है सम कोन यह तिर्भुज होता है इसमें यहाँ P पर 90 degree बनता है लेकिन इस question में जो है P, Q, R के बारे में ऐसा कुछ नहीं बोला है कि यहाँ पर 90 degree है just strip बोला है triangle P, Q, R तिर्भुज P, Q, R यहाँ पर P 90 ऐसा कुछ नहीं बोला इसलिए इसमें हम नहीं बोल सकते कि यह दोनों आपस में similar होगा तो यह तीसरा वाला क्या होगा? false होगा इसके बाद हम आते हैं खाली जगा में पहला है two triangles are similar, दो तिर्भुज similar होंगे इसमानुपात होंगे corresponding साडी तो यहां corresponding होगा संगत ठीक है? और answer में आप देखेगा तो answer मोच सकता है English book में गलत दियावाई, similar लिकावाई, similar नहीं होगा corresponding होगा, ठीक है? संगत भुजाएं और दूसरा क्या है? दूसरा important है the parameters of triangle ABC and triangle DEF are 30 cm and 18 cm respectively दो triangle यह तिर्भुजी ABC और DF इनका perimeter या परीदी ABC का 30 cm और DF का 18 cm है और triangle ABC similar है triangle DEF यह दुन आपस में similar या समरूप है और BC and EF are corresponding side यह दुन आपस का corresponding side यह संगत भुजाएं और BC 9 cm है तो EF केतना cm होगा? अभी जश्ट मैंने इस पर बनाया था short MCQ का 5 number उसी को हम यूज़ करेंगे तो इस्टोन क्या क्या दिया हुआ? perimeter of ABC 30 cm, perimeter of DF 18 cm दोनों का परीदी दिया हुआ है और यह दुन आपस में similar है, समरूप है और BC का EF दोनों corresponding side से भुजा है ठीक है? संगत भुजा है BC 9 cm, EF केतना होगा? महीं formula के perimeter of triangle ABC, ABC का perimeter बटा perimeter of triangle DF इन दोनों का perimeter यह परीदी बराबर क्या होगा? इनका जो corresponding side होगा इसका BC और इसका EF, दोनों corresponding side है तो यह दोनों का ratio के साथ बराबर होगा अनुपात के साथ बराबर होगा इसके बाद हम value put कर देंगे, हमारा बन जाएगा तो और perimeter of ABC केतना है? 30 cm है बटा perimeter of DF केतना है? 18 cm है, बराबर BC दिया होगा है 9 cm, BC और बटा EF निकालना है तो यहां से निकाल देंगा बिल्कुल ईजीली यह दोनों को काटे देखे 6 से कट जागा 6 ती, 18 और 6 पचे 30 हो गया, ठीक है cross multiply कर दीजे 5 के साथ इफ इंटो हो जागा 5 EF बराबर यह हो जाएगा, 3 से 9 इंटो हो जागा 9 होती है, 27 और यह बराबर कितना होगा 27 यह 5 इंटो इधर आएगा 27 की निचा जाएगा, डिवाइड होगा 27 को 5 से डिवाइड करे तो 5 पचे 25 बचेगा 2 पॉइंट लेंगे 0 5 इंटो के 20 5.4 cm तो यह हो जागा खाली जगा में तो यहाँ पर हो जागा 5.4 cm नेक्स्ट वीडियो में मैं शॉर्ट एंसर उगरा बनाऊंगा थैंक्यू वेरे मच